जय माता दी। आज की ये प्रेस वार्ता बारीदार संघर्ष कमेटी द्वारा रखी गई है। इसमें मैं सबसे पहले मीडिया के सभी साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं बताना चाहता हूँ कि पिछले दिनों यहाँ पे भाजपा की जो कार्यकारिणी रियासी katra में हुई, उसमें इनके संगठन मंत्री या बाकी और पार्टी के अहदेदार वहाँ पे बैठे थे। वहाँ पर हमारे साबका विधायक श्री अजय नंदा जी द्वारा बारीदारों को लेकर वहाँ पे टिप्पणी की गई। उसी के जवाब में हमने आज ये press conference रखी है। मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि नंदा साहब ने दो तीन बातें वहाँ पे कही हैं। एक तो कहा कि बारीदारों का बिल जो था वो असेंबली में पास नहीं हो सकता था, क्योंकि बारीदारों को बिल को पास करने के लिए वहाँ पे 35 विधायक भी होते तो तब भी नहीं हो सकता था। तो मैं आपके माध्यम से नंदा साहब को ये बताना चाहता हूँ कि जब माननीय प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने 2014 की रैली में बारीदारों के साथ ये कमिटमेंट की थी कि हम आपका परमानेंट स्थायी हल निकालेंगे, तब आपने ये नहीं कहा था कि हम 45 विधायक जीत के आएंगे तो हम आपका मसला हल करेंगे। तो दूसरा, उन्होंने एक और बात कही कि यहाँ पे जो प्राइवेट बिल जुगल जी द्वारा लाया गया था तो उसका क्या हुआ। तो मैं नंदा साहब को ये बताना चाहता हूँ कि आप अच्छे तरीके से जानते हो कि उसका क्या हुआ था, क्योंकि जुगल जी द्वारा जो बिल अपर हाउस में लाया गया था तो उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने उसकी सपोर्ट की थी और भाजपा ने उसका विरोध किया था। अगर भाजपा भी वहाँ पे सपोर्ट करती तो बिल वो अपर हाउस में पास हो जाता। तो नंदा साहब, मैं आपकी जानकारी के लिए ये बताना चाहता हूँ कि उसमें भाजपा ने ही विरोध किया था, तभी बारीदारों का बिल वहाँ पे पास नहीं हो सका। दूसरी रही बात, जहाँ तक कि आपने ये कहा कि हमारे पास 45 विधायक होंगे तो 35 विधायक से ऊपर होंगे तो तभी हम ये बिल ला सकते हैं। तो बारीदार तो 45 विधायक तो ला नहीं सकते हैं, क्योंकि अगर इतने विधायक हम जिता सकते तो फिर बारीदार अपनी सरकार बना लेते। तो आप कम से कम बारीदारों के मसले को हल करने में विफल रहे हैं, नाकामयाब रहे हैं, तो अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए तरह तरह की रोज़ कोई स्टेटमेंट दे देते हैं। तो मैं नंदा साहब ये बताना चाहता हूँ कि कम से कम आप इन गरीब लोगों का मजाक मत लीजिए, क्योंकि आपके ही प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने वहाँ पे पब्लिकली बोला था कि हम बारीदारों का स्थायी हल निकालेंगे। उसके बाद हम जब आपके पार्टी के प्रेसिडेंट सत शर्मा जी और वहाँ पे आपके संगठन मंत्री अशोक कौल जी वहाँ पे बैठे थे और पार्टी के और भी सीनियर लीडर वहाँ पे बैठे थे, उन्होंने हमें कहा था कि आप बिल की कॉपी हमें दो, जो बिल नेशनल कॉन्फ्रेंस के टाइम पेश हुआ था, तो हम इसी असेंबली सेशन में आपका बिल लाएंगे। तो हमने जब उनको कापी दी, हमने सोचा बिल आ जाएगा। हमने नंदा साहब से जब अप्रोच की तो नंदा साहब ने वहाँ पे रोड़ा अटकाने की कोशिश की। तो हमें उसी समय डाउट हो गया था कि नंदा साहब इस बिल को लाना ही नहीं चाहते हैं। लेकिन आज जब इन्होंने कार्यकारिणी में जो क्लियर कर दिया कि 35 विधायक होते तो तब हम बिल लाते, तो इसी से हमें ये साबित होता है कि नंदा साहब जानबूझकर बारीदारों को डिले कर रहे हैं और बारीदारों का मसला हल नहीं करना चाहते हैं। अदरवाइज़ अगर चाहते तो सरकार इनकी थी, सरकार बिल लाती, सरकार का बिल पास हो जाता और अगर कोई पार्टी उसमें विरोध करती तो कम से कम बारीदारों के सामने भी आते। तो नंदा साहब, ये इस किस्म की बातें जो आप कर रहे हो, इससे बारीदार काफ़ी खफा हैं। आपने हमारे साथ धोखा किया क्योंकि हमने बारीदारों ने वोट देकर आपको जिताया। मैं दावे से कहता हूं कि नंदा साहब कभी एमएलए नहीं बन सकते अगर बारीदार उनको वोट नहीं देते। तो आपने एक किस्म का बारीदारों के वोटों का मजाक किया, बारीदारों का मजाक किया। दूसरा रही बात, जहां तक उन्होंने एक और वहाँ पे वर्ड इस्तेमाल किया कि बारीदार जो हैं, ये उन्होंने कहा कि ये मरा हुआ सांप किसी ने बोला है। तो मैं ये आपके माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि नंदा साहब ये क्लियर करें कि किस लीडर ने हमें मरा हुआ सांप बोला है। और आप बारीदारों की इतनी तौहीन कर रहे हो, शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। ऐसे इतनी बड़ी कम्युनिटी का आप, जिसका आपका प्राइम मिनिस्टर हमारे साथ कमिटमेंट करता है कि आपका मसला हल करेंगे, आपके पीएमओ में जो सेंट्रल मिनिस्टर हैं वो कमिटमेंट करते हैं कि आपका मसला हल करेंगे, और आप जैसे लीडर जो है बारीदारों के, बारीदारों को इतने गलत शब्द इस्तेमाल कर रहे हो, तो जिसके लिए आपको क्लियर करना चाहिए कि किस लीडर ने हमें ये मरा हुआ सांप बोला था, नहीं तो आपको बारीदारों से माफ़ी मांगनी चाहिए। ये मैं आपके माध्यम से क्लियर करना चाहता हूँ।
सर, आप बारीदारों की बात करते हैं, कल हमने चौधरी लाल सिंह का इंटरव्यू किया, उन्हों उसमें उन्होंने कहा कि कुछ ऐसे इलाके हैं जहां तक अभी बिजली पानी नहीं है, मोबाइल नेटवर्क ही नहीं है, मोबाइल टावर ही नहीं है, तो आप उन बारीदारों को अपने साथ लेकर कैसे चल रहे हैं?
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बारीदार जो हैं, ये सराउंडिंग वैष्णो देवी की गुफा के सराउंडिंग रहने वाले जो लोग हैं, ये सभी गांव में रहते हैं और गरीब लोग हैं, ये सबको पता है। लेकिन आज तक 35 साल तक इनका शोषण ही हुआ, किसी भी सरकार ने इनका कुछ नहीं किया। तो ये मैं कहना चाहता हूँ, भाजपा से एक उम्मीद थी कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदी सच बोलते हैं। वो
आप आप बारीदारों की आवाज़ रख रहे हैं, आप उनको कैसे लेकर चल रहे हैं? अभी तक आपने उनसे क्या बात की?
देखिए, बारीदारों के जो पहाड़ है, जहाँ पे वैष्णो देवी की गुफा के पीछे जो गांव है, जहाँ कोटली मणिउतरा, जहाँ ऊपर के लड्डा टोट साड़ी वाले जितने भी गांव हैं, इनके सबके साथ हमारी मीटिंग हुई है, हम उनको साथ लेकर चल रहे हैं। लेकिन सरकार जो है जी, इस किस्म के नेता जो जैसे नंदा जी जैसे लीडर जो हमारे साथ इस किस्म की बातें कर रहे हैं, तो हम क्या उम्मीद कर सकते हैं इस सरकार से? आज तक जितनी भी जहाँ पे सरकारें नहीं, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बिल लाने की कोशिश की, उसमें भी भाजपा ने रोड़ा अटकाने की कोशिश की। उसके बाद आ, हमारा हमारा एक प्राइवेट बिल जो है वो माननीय मनकोटिया जो है पैंथर्स पार्टी के विधायक थे, उन्होंने असेंबली में बिल लाया, उसमें कांग्रेस ने उसकी सपोर्ट की और उसके बाद वो सेलेक्ट कमेटी में भेज दिया गया। सेलेक्ट कमेटी बाहर गई, उन्होंने सारे मंदिरों का दौरा किया और देश के अन्य मंदिरों में बारीदारों को क्या दिया जाता है उसके ऊपर एक बाकायदा रिपोर्ट पेश असेंबली में हुई, लेकिन बदकिस्मती से तब सरकार गिर गई। उसके बाद जब भाजपा की सरकार आई तो हमें उम्मीद थी कि भाजपा की सरकार आई, अब हमारा मसला हल होगा। लेकिन जिस किस्म की ये बातें कर रहे हैं भाजपा के लोग, पिछले दिनों आपने देखा हो कि भाजपा के स्टेट डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जो हैं वो कहते हैं कि हमें मेमोरेंडम तक नहीं पढ़ा। अब जो नंदा साहब हैं वो कभी मरा हुआ सांप बोल देते हैं, कभी बोल देते हैं इनका बिल नहीं पेश हो सकता। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस किस्म का मजाक जो बारीदारों के साथ हो रहा है ये बहुत ही निंदनीय है और ये भाजपा को इसके लिए सोचना चाहिए।
आप बीजेपी पार्टी और खासकर अजय नंदा जी पे आरोप लगा रहे हैं, बड़ा गहरा आरोप है, लेकिन ये भी सच है जैसे कि डीडीसी चेयरपर्सन रियासी उन्होंने कहा था कि आप ही के साथ अजय नंदा जी जब एमएलए थे तो धरने पे बैठे थे बारीदारों के साथ श्राइन बोर्ड दफ्तर के बाहर। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए हिमांशु जी, मैं क्लियर करना चाहता हूँ, मैं पहले भी एक इंटरव्यू में क्लियर कर चाहता हूँ, नंदा साहब कभी धरने में बारीदारों के साथ नहीं बैठे थे। वो तो बारीदारों ने एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट श्राइन बोर्ड ऑफिस के बाहर किया था, तो एक ही रोड रियासी की है, रोड बंद थी और नंदा जी सडनली जम्मू से आ रहे थे तो वहाँ पे उनको रुकना पड़ा। आप वो कोई वीडियो क्लिप लाइए जहाँ पे नंदा साहब हमारे पास धरने में बैठे थे। ये एक किस्म की पॉलिटिक्स कर रहे हैं और नंदा साहब खासकर बारीदारों के मुद्दे पे सियासत कर रहे हैं, क्योंकि वो जीते भी बारीदारों के वोटों से थे, अब भी वो चाहते हैं कि दोबारा हम किसी तरीके से बारीदारों को बरगला कर दोबारा सत्ता में आ जाएं, तो वो अब होने वाला नहीं है। नंदा साहब बिल्कुल बारीदारों के साथ धरने में नहीं बैठे थे। और मैं आपको एक और बात क्लियर करना चाहता हूँ, नंदा साहब ने एक भी स्टेप आज तक, जब तक ये पावर में रहे, जब पावर से आउट होने के बाद भी आज तक बारीदारों को लेकर कोई एक काम किया तो बता दें। अभी उन्होंने कार्यकारिणी में ये भी कहा कि बारीदारों को लेकर भाजपा ने एक कमेटी बनाई थी। अब भाजपा की कमेटी से हमारा कुछ लेना देना नहीं है, क्या उसमें बारीदारों के लोग थे? अगर थे भी तो बारीदार आज तक उस कमेटी ने क्या किया, ये नंदा साहब मीडिया के सामने आकर बताएं। तो ये मैं कहना चाहता हूं कि बारीदारों के साथ ये मजाक अब इनको बंद कर देना चाहिए और सीधे तरीके से बारीदारों का मसला हल करना चाहिए।
शील मंगोत्रा जी जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं बीजेपी के, उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा था कि बारीदार आपस में ही भिड़ रहे हैं, तो इनके ऊपर क्या करेंगे शाम सिंह?
देखिए, मैं आपके मीडिया के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि बारीदार कहाँ भिड़ रहे हैं, ये हमें बताएं तो सही। ये सिर्फ पॉलिटिक्स कर रहे हैं, क्योंकि ये इनकी नलायकी सामने आ चुकी है, क्योंकि ये ये विफल रहे हैं बारीदारों का मसला हल करने के लिए। ये तरह तरह के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। बारीदार तो सब यूनाइट हैं, सभी की एक ही डिमांड है कि हमारा मसला हल होना चाहिए। तो मुझे बताओ हम हम किस लिए भिड़ेंगे? किस हम कोई पावर के लिए भिड़ेंगे, किस लिए भिड़ेंगे? हम बारीदार हैं, गरीब लोग हैं, हमारे साथ बेइंसाफ़ी हुई है, हमें रात को बारह बजे ज़बरदस्ती बाई फोर्स वहाँ से निकाला गया, हमारा कसूर कोई नहीं था, हमने सदियों वहाँ पे सेवा माता रानी की की है, हज़ारों सालों से हम माता के साथ जुड़े हुए हैं, हमारा हमारा कसूर क्या था, हमने क्या गलत किया जिसके लिए हमें ये सज़ा दी जा रही है?
सर, बी बीजेवाईएम के प्रेसिडेंट कहते हैं कि बारीदार संघर्ष कमेटी जो है वो हमसे कभी मीटिंग करने आई नहीं और मैं किसी को प्रेसिडेंट नहीं मानता।
देखिए, बीजेपी जो आप बोलते हैं युवा मोर्चा के जो प्रेसिडेंट हैं, तो वो उनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने तो बारीदारों को बरसाती मेंढक भी बोल दिया था। अब इस किस्म की अगर भाषा वो बोल रहे हैं तो आप समझ सकते हो पार्टी ने किस लिए उनको प्रेसिडेंट बनाया हुआ, ये भी सोचने का एक विषय है कि ऐसे लोगों को आप पार्टी प्रेसिडेंट बना देते हो जो इतने बड़े समुदाय को, जो जिसके लिए prime minister of India commitment कर रहा है और एक आपका डिस्ट्रिक्ट युवा प्रेसिडेंट जो है उसके लिए इस किस्म की भाषा बोल रहा है, तो उनको बुलाने की क्या कैपेसिटी, हम क्यों बुलाते हैं उनको, जबकि सारे बारीदार हर गाँव से हर गांव से बारीदार जो हैं वो सभी बारीदार संघर्ष कमेटी के साथ हैं और हम अपने मुद्दे के लिए लड़ रहे हैं, तो उनको स्पेशल बुलाने की क्या जरूरत थी?
आज आप इस मंच से एक्स एमएलए अजय नंदा जी को क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि नंदा साहब इस पे सियासत करना छोड़ दीजिए और अगर सच में आप बारीदारों के हितैषी हो तो आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के पास जाइए, क्योंकि उन्होंने कमिटमेंट की थी, तो आप बारीदारों की बात कीजिए वहाँ पे। अब स, अब स्टेट में भी सरकार आपकी है, एलजी साहब आपके उसमें हैं, तो आप कम से कम एलजी साहब के पास जाइए। आप ये कह देते हो कि सीईओ श्राइन बोर्ड से हमने बारीदारों को मिलाया, भाई साहब सीईओ श्राइन बोर्ड बारीदारों को क्या देंगे? हमारी लड़ाई श्राइन बोर्ड के साथ, आप सीईओ श्राइन बोर्ड के साथ बात करने हमें क्या देगा सीईओ श्राइन बोर्ड? तो कम से कम जहाँ पे नंदा साहब ने ये बात करनी थी, जब इनकी सरकार थी, वहाँ पे कहीं असेंबली में बिल लाते, अमेंडमेंट होती, जहाँ से बारीदारों को कुछ मिलता, वहाँ पे ये नंदा साहब विफल रहे हैं और अब ये अपनी नाकामी को छुपाने के लिए तरह तरह के बहाने बना रहे हैं।
जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी हैं पीएमओ हाउस में, वो कई बार कटरा में आए हैं और आपके बारीदारों ने कई बार उनको मेमोरेंडम भी दिया है और कई बार उनसे बात भी की है इस मुद्दे पे, बारीदारों के मुद्दे पे। तो उनका क्या कहना है, वो क्या कहते हैं? क्योंकि दूसरी बार केंद्र में सरकार बन गई है इसके बाद।
देखिए, मैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी को खुद दो बार मिल चुका हूँ और जहाँ भी हमारे बारीदारों के अलग अलग लोग मिलते रहते हैं, वो भी हमें यही कहते हैं कि हम आपका मसला हल करेंगे। पिछले दिनों उन्होंने कह दिया कि हम बोर्ड को रिकॉन्स्टिट्यूट करेंगे। आपने सुना होगा मीडिया में उन्होंने कहा कि हम बोर्ड को रिकॉन्स्टिट्यूट करेंगे तो उसमें बारीदारों का भी कोई मेंबर आएगा, लेकिन आज तक श्राइन बोर्ड तो रिकॉन्स्टिट्यूट हुआ नहीं है मेरे ख्याल में। अगर हुआ भी होगा तो कोई बारीदारों से या लोकल कोई मेंबर लिया नहीं गया। तो इनके ऊपर अब क्या हम बोल सकते हैं? ये तो बार बार हमसे कहते हैं कि हमारा मसला हल करेंगे, लेकिन किया प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया झूठ बोल सकते हैं, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी झूठ बोल सकते हैं, तो फिर रियासी की भाजपा से हम क्या उम्मीद रख सकते हैं?
मीडिया की हमेशा पहल रही है जब बारीदारों का मसला हो, चाहे आपसे बात करने की बात हो, चाहे बीजेपी के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनसे बात करने की बात हो, लेकिन पिछले डेढ़ साल से बीजेपी बचती रही है और आप आरोप लगाते रहे हैं। क्या आप कभी चाहेंगे कि एक वन टू वन कन्वर्सेशन बाहर ये बारीदार संघर्ष कमेटी के प्रेसिडेंट और अजय नंदा जी जो रियासी को रिप्रेजेंट करते हैं उनकी आपस में होनी चाहिए, एक वन टू वन कन्वर्सेशन होनी चाहिए? क्या आप कभी चाहेंगे कि आपको बिठाया जाए और एक कन्वर्सेशन इस पर कराई जाए?
क्या आप उसके लिए रेडी हैं?
हिमांशु जी, मैं बिल्कुल तैयार हूँ। मैं पहले भी कह चुका हूँ चुका हूँ कि नंदा साहब को सामने आना चाहिए और दूसरी पार्टीज़ के लोग हैं वो भी सामने आएँ और हमारी एक वन टू वन बैठ के बात हो। क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब संगठन मंत्री अशोक कौल जी और सत्य शर्मा जी तब के पार्टी प्रेसिडेंट, उन्होंने हमसे बिल की कापी मंगाई और जितने भी ये हमारे सारे बारीदार बैठे हैं ये सब वहाँ पे थे, हमारे 45 के करीब मेंबर वहाँ पे बीजेपी स्टेट जो ऑफिस है वहाँ पे त्रिकुटा नगर में बैठे थे हम, वहाँ पे उन्होंने हमें कहा था कि जो बिल नेशनल कॉन्फ्रेंस के टाइम पेश हुआ था उसकी कॉपी हमारे पास लाओ, हम इसी असेंबली सेशन में इसका बिल पेश करेंगे। तो नंदा साहब ने आकर वहाँ पे रोड़ा अटका दिया। अब नंदा साहब कह रहे हैं कि 35 विधायक भी होते तब भी हम बिल नहीं ला सकते। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो बीच का जो गैप है इसको कवर करने के लिए कम से कम नंदा साहब सामने बैठे हैं, दूसरी पार्टीज के लीडर भी सामने बैठे हैं, हम भी सामने बैठेंगे, क्योंकि संगठन मंत्री अशोक कौल जी झूठ बोल रहे हैं, सत शर्मा जी झूठ बोल रहे हैं, या नंदा जी झूठ बोल रहे हैं। अगर वो इतने बड़े नेता कह रहे हैं कि हम बिल लाएंगे, तो नंदा जी कहते हैं कि बिल नहीं आ सकता, तो ये मैं कहना चाहता हूँ कम से कम क्लियर तो हो कि इसमें सच कौन बोल रहा है और झूठ कौन बोल रहा है।
डीडीसी चेयरपर्सन की अभी पहले इलेक्शन हुई, डीडीसी मेंबर्स की इलेक्शन हुई थी, उन्होंने भी कहीं ना कहीं बारीदारों के ऊपर सियासत की थी। क्या कभी ब्लॉक katra, ब्लॉक पैंथल के जो बारीदार हैं उनके पास आप कभी गए या उनको बोला कि हमारा मसला हल करवाओ?
देखिए, देखिए, पिछले दिनों डीडीसी काउंसिल ने एक रेजोल्यूशन वहाँ पे पास किया। वो उनका अपना अंदरूनी मसला है, उसमें हम नहीं पड़ना चाहते, क्योंकि अगर वो चाहते हैं कुछ करना तो ठीक है, रेजोल्यूशन उन्होंने, अब डिस्ट्रिक्ट में तो ये मसला हल होगा नहीं, डीडी काउंसिल के पास तो इसका अख्तियार है नहीं कि वो इसको मसला, अगर उन्होंने काउंसिल में पास किया है तो वो कम से कम जाएँ प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के पास, उन्हीं के पार्टी के प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बैठे हैं, वो जाएं कम से कम डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी के पास, वो जाएं एलजी जी के पास, तो वहाँ पे जाकर बारीदारों की बात करें। अब रेजोल्यूशन जहाँ पे पास करने से, जहाँ कार्यकारिणी में बोलने से तो कुछ होगा नहीं। मैं तो एक और बात बोलूँगा कि भाजपा जहाँ पे अपना स्टैंड क्लियर करे, क्योंकि वहाँ पे भाजपा के नेशनल लीडर भी वहाँ पे कार्यकारिणी में बैठे हुए थे, तो कम से कम ये तो बताएं कि वो नंदा साहब जी के स्टैंड के साथ खड़ी है भाजपा, जहाँ भाजपा बारीदारों के साथ खड़ी है, क्योंकि नंदा साहब तो कहते हैं कि ये बिल पास नहीं हो सकता। तो नंदा साहब कम से कम आपने कोशिश की होती, असेंबली में बिल लाया होता, तो उसके लिए आपकी सरकार थी, सरकार का बिल तो मेरे ख्याल में पास हो जाता। अगर उसके लिए जैसे आपने बोला कि टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए, तो आप बिल असेंबली में लाते, हम भी देखते कौन पार्टी हमारा विरोध करती, क्योंकि कांग्रेस ने वहाँ पे बिल का समर्थन किया, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बिल लाना चाहती थी, उन्होंने भी उसका समर्थन किया, तो फिर हमारा विरोध कौन करता? आपने बिल नहीं लाया, आप बोलते हो कि टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए, टू थर्ड मेजॉरिटी कैसे रियासी में बैठ कर तो आएगी नहीं, असेंबली में आप बिल नहीं ला सके तो टू थर्ड मेजॉरिटी कहाँ से आती? जे नंदा साहब को मैं पूछना चाहता हूँ, आप बातें करने से कुछ नहीं होगा, आपकी नलायकी जो है पकड़ी गई है, आपकी नाकामी पकड़ी गई है, आप इसमें विफल रहे हो, आपने कुछ नहीं किया बारीदारों के लिए, तो आप उसको छिपाने के लिए आप तरह तरह के बहाने लगा रहे हो। कभी बोलते हैं, बोलते हैं बारीदारों के ग्रुप हैं, भाई अगर कोई ग्रुप है तो उसको सामने लाइए, अगर हैं भी तो क्या वो बोल रहे हैं कि बारीदारों का मसला नहीं हल होना चाहिए? तो ये इस किस्म के बहाने आप छोड़ दीजिए, आप सीधा मुद्दे पे आ जाइए। अगर आप सच में सच बोल रहे हो तो मीडिया के सामने आकर वन टू वन बात कर लीजिए, हम भी बैठेंगे, अपोजिशन के दूसरे लोग भी बैठेंगे और नंदा साहब भी सामने बैठे, बात हो जाएगी।
श्याम जी, आखिरी सवाल है, अलग अलग राजनीतिक पार्टियां या नेता हमेशा से आपके ऊपर एक तंज कसते हैं कि आप लोग कभी इकट्ठे नहीं होते, आप में फूट है। तो फिर आप लोग मिलकर कोई एक ऐसा शक्ति प्रदर्शन क्यों नहीं करते कि आपकी यूनिटी सबके सामने जाहिर हो जाए? इसमें आप लोग क्यों विफल रहे हैं अभी तक?
देखिए हिमांशु जी, जहाँ तक ये बहाने लगा रहे हैं कि बारीदार डिवाइड हैं और ग्रुप हैं इनके, ऐसा कुछ नहीं है। और ये जैसा आपने बोला, कोविड को ख़त्म होते ही आपको ये सब कुछ दिख भी जाएगा। हमने बारीदारों के हर गांव में जाकर मीटिंग की है, वहाँ पे हमने रेजोल्यूशन डाला हुआ है और हर गांव के 95% लोगों ने हमें समर्थन संघर्ष कमेटी को किया, अकेला श्याम सिंह को नहीं किया। हमारे साथ जितनी भी ये सारी टीम है, हमारे जितने वाइस प्रेसिडेंट हैं, हमारे जनरल सेक्रेटरीज हैं, सेक्रेटरीज हैं, जो भी हमारे अहदेदार हैं, सबको उन्होंने समर्थन किया कि हम सारे बारीदार, हर गांव के हर बारीदार संघर्ष कमेटी के साथ है। तो ये इस किस्म की बातें करना कि बारीदारों के ग्रुप हैं, अगर घर में कोई ग्रुप, अब भाजपा द्वारा जैसे इन्होंने कहा कि भाजपा ने भी एक बारीदारों की कमेटी बनाई थी, पहले तो नंदा साहब उसमें खुद मेंबर थे, अब नंदा साहब उसका जवाब दें कि उस कमेटी ने आज तक क्या किया, क्या उसकी आज तक प्रोग्रेस है, वो कम से कम मीडिया के सामने तो लाएं। आप चोरी से बात कर देते हो कि हमने बारीदारों के लिए अगर कुछ किया तो ब्लैक एंड वाइट में हमें बताएं। तो ये कि इस किस्म की बातें अब नहीं चलेंगी। बारीदार बड़ी जल्दी अपनी स्ट्रेंथ यहाँ पे दिखाएंगे। जब कोविड का प्रकोप खत्म हो जाता है, जब ये सारी एसओपी जहाँ से हट जाएंगी, तो कम से कम बारीदार उस समय अपनी शक्ति प्रदर्शन भी करेंगे। ये आपके माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ।
कई सरकारें आई और कई गई 86 के बाद जब से श्राइन बोर्ड बना है, लेकिन आपका मसला जो है हल नहीं हुआ। अब आने वाले विधानसभा चुनावों में क्या आपकी तरफ से कोई उम्मीदवार खड़ा होगा?
देखिए, उम्मीदवार की कोई ऐसी बात नहीं होगी। ये तो बारीदार कमेटी जो है, बारीदार तय करेंगे कि उसने पॉलिटिकली कहाँ पे जाना है। लेकिन कम से कम ये हम बता दें कि अगर भाजपा ने इलेक्शन तक ये मसला हल नहीं किया तो भाजपा का कम से कम पूरे बारीदार विरोध करेंगे। ये मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ, क्योंकि इन्होंने हमारे साथ झूठ बोला है।